नमस्ते जी कैसे आप सब मेरे चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं आपको व्यू कराओं की अपनी लिविंग रूम का आज मैं अपने थोड़ा सा टोपिक से हटके आपको अपना लिविंग रूम दिखा रही हूँ और इसका भी एक में कारण है कि मैं यहां पर आपको अप कितलेस की दिए मुझे मेरी कमेंट पर और यह रखा हुए इस ने SLPicon अपने इस आप किस तरह कि मैं के को क्लर आया हूए को क्लर अधर बहुत अच्छा वह पर थोड़ सी रोचनी आती है वाहर से कि दर्वाजिक तरप से कि Rock мне मैंने यहां रखा हुआ मनी प्लांट रखी हुए हैं पूरे घर में जगजे गया है कोई बाथ्रोम बेम दिखाऊंगे आपको ग्लास चार में से बनाया हुआ हो बहुत अच्छा चल रहे हैं यह मेरे सेंटर टेबल का मैंने ए सेंटर टेबल पर रखने के लिए और यह मनी प यह लेख कर देख्ट रखने के लिए लगा कि खाली हो रहा है तो इसमें क्यों ना मैं मनिप्लांट की टेहनिया डाल दूँ छोटी-छोटी कटिंग डाल करके इस तरह से मैंने इसकी कटिंग डाली हुए है और जो अच्छी जल्ली हो इंक दिखाती है इस तरह से में ढाल दो थोड़ा इसमें ध्यान परता है कि पानी कम हो जाए तो तो आप ताइम थे पानी भर दीचे तो जल्दी-जल्दी घतम हो जाता इसका पानी रहा देख्याओ काफी अच्छा यह लग रहा है यहां पर एक बन गया है कोफी टेवल के लिए ये देखिया कितने इतनी ग्रोध हो इसकी हो गई है डालने के बाद इस सब में आयो हुए है ये नहीं नहीं कल लिए और मैं आपको दिखाते हुए जो टहनी हो ये देखिये सब में इसमें रोट से निकल रहे है तूप भी गिया है एक कुछ आप अपने घर का अद्मॉस्प्योड साइट ठीक कर सकते हैं और थोड़ा सा कूल फील देता है ये ग्रीन ली जहां पर भी हम बैठते हैं इतनी चलचलाती भी गर्मी में और बहुत कितना ही होट क्यों नहीं हो लेकिन हमें लगता है कि हर्याली देखके सबका मन कोई ऐसा नहीं होता जिसे ये भाती नहीं हो खासकर मैं तो काफी पसंद करते हूं हर जेगे ग्रेंडरी आर्ट इफिसल पॉर्ट रखने से ज्यादे अच्छा है कि हम भर में कुछ ऐसा खुद से तयार करें ये मेरा स्नेक तांटे दिख़े आप आपको प्लीजिए अगर इसमें मैंने टर्टल लखा वा टर्टल दिखा ये दिखिए ये टर्टल है क्रिस्टल इसमें मैंने इसकी कटिंग डाली वे है अगर आप लोगों को ये पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए थेंक्यू वेरी मॉच